प्यारे बच्चों, कैसे हो सब? सब अच्छे होंगे? तो चलिए आज का हम अपना अध्याय आरंभ करते हैं। आज हम पढ़ेंगे कि हमें वृक्षों का रोपण, वृक्षों को पालना, उनको लगाना, उनमें पानी देना क्यों करना चाहिए। तो पढ़ते हैं हम वृक्षों के बारे में, पेड़ों के बारे में। Vayam vriksharopanam karishyami, हम सब वृक्षों को लगाएंगे। एकस्मिन् विद्यालये मनमोहन नामाध्यापिका आसीत्। एक विद्यालय में मनमोहन नाम का अध्यापक था। अध्यापक का नाम था मनमोहन। स छात्रान् महाकवि कालिदासेन रचितम हिमालयस्य वर्णनम् अपाठयत्। वह छात्रों को महाकवि कालिदास के द्वारा रचित हिमालय का वर्णन करते हुए पाठ पढ़ाता है। तेन प्रेरिता छात्रा हिमालयस्य स्वरूपस्य दर्शनाय उत्सुका अभवन। तो कालिदास जी ने हिमालय का बहुत सुंदर वर्णन किया हुआ था हिमालय पर्वत के बारे में। तो उस सुंदरता का इतना अच्छा वर्णन था कि बच्चे उनसे प्रेरित होकर, बच्चों उस पाठ को पढ़कर बहुत ही ज़्यादा प्रेरित हुए और उन्होंने हिमालय की स्वरूप की, जो हिमालय की सुंदरता है, उसके दर्शन देखने के लिए बहुत उत्सुक हो गए कि उनका मन करा कि हम भी हिमालय पर्वत की सुंदरता को देखें। तेषां गुरु अपि तैः सह तत्र गमनाय प्रस्थानम् अकरोत्। उनके गुरु भी उनके साथ वहां पर उस जगह पर गए, प्रस्थान किया उन्होंने भी, उस जगह पर वो घूमने गए। ते विविधे याने तत्र आगच्छन्, वे अलग-अलग प्रकार के यातायात के साधनों से वहां पर हिमालय पर्वत के पास पहुंचे। कवाचित् स्थाने भूक्षरणं दृष्ट्वा एक छात्र गुरुम् अपृच्छत्। किसी स्थान पर भूक्षरण से मतलब कि भूमि का कटाव, भूमि को, मिट्टी को काटा जा रहा था, देखकर एक छात्र अपने गुरु से पूछता है, गुरु, गुरुजी, अस्य भूक्षरण से कारणम किम अस्ति? इस भू-, भूमि कटाव का क्या कारण है, मिट्टी कटाव का इसका क्या कारण है? गुरु अवदत्, गुरुजी बोलते हैं, वृक्षाणाम विनाश एव अस्य कारणम अस्ति। पेड़ों के विनाश के लिए, यानी कि जो अगर पेड़ नष्ट होंगे तो इसका ये सबसे बड़ा कारण है कि मिट्टी का कटाव करना। वृक्षा केवलम सौंदर्याय न सन्ति, वृक्ष केवल सुंदरता के लिए नहीं होते कि बहुत सुंदर लगते हैं इसीलिए पेड़ होते हैं, अपितु वृक्षे तत्र मृत्तिका अपि सुरक्षिता भवति, बल्कि पेड़ों से जो मृत्तिका, जो मिट्टी है वो भी सुरक्षित रहती है। क्यों? क्योंकि पेड़ मिट्टी को क्या है, उसमें उनकी जो जड़ है वो जकड़ कर रखती है मिट्टी को, और जब पानी होता है, जब बाढ़ वगैरह आती है या बहुत तेज बारिश होती है, वो मिट्टी को बहने नहीं देते हैं।
वृक्षाणाम अभावे मरुभूमि प्रसार संभवति। वृक्षों के अभाव में मरुभूमि जो रेगिस्तान है वो फैलने की संभावना होती है। अतः वृक्षाणाम रक्षा आवश्यकी, इसीलिए पेड़ बहुत ही जरूरी हैं, बहुत ही आवश्यक हैं। अपरे छात्र पृच्छत्, दूसरा छात्र पूछता है, गुरु गुरुजी यदि वृक्षाणाम एतावद महत्व अस्ति, यदि वृक्षों का इतना ही महत्व है, वृक्ष हमारे लिए इतने ही अच्छे हैं, तर्हि जना किम एतान छेदन्ति, तो ये लोग पेड़ों को क्यों काटते हैं? हमारे लिए तो वृक्ष बहुत लाभदायक है, कितनी सारी चीजें हमें मिलती हैं, कितना हमारे जीवन के लिए लाभदायक है, तो फिर लोग इनको काटते क्यों हैं? गुरु अवदत्, गुरुजी बोलते हैं, केचित अज्ञानवशात केचित च स्वार्थ पूर्तेन तान छिन्दन्ति। कुन तो कुछ तो अज्ञान के कारण, यानी कि कुछ को तो ज्ञान नहीं होता कि पेड़ों के काटने से हमें क्या समस्या हो जाती हैं, कुछ तो इसीलिए पेड़ों को काट देते हैं और कुछ अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए यानी कि लालच के कारण पेड़ों को काट देते हैं। ते न जानन्ति, वे नहीं जानती हैं, वृक्ष छेदे जीव हत्या भवति, कि वृक्षों को काटने से जीवों की भी हत्याएं होती हैं। क्यों? पेड़ों पेड़ों के रहने की, पेड़ों पर रहने की जगह ही तो होती है जीवों की, पक्षियों की, वो तो पेड़ों पर ही अपना घोंसला बनाकर रहते हैं। श्री जगदीश चंद्र वसु नामक विख्यात वैज्ञानिक अवर्णित, श्री जगदीश चंद्र वसु नामक विख्यात वैज्ञानिक का वर्णन है। वृक्षेषु अपि जीवन सत्ता अस्ति, वृक्ष तो हमारे जीवन का आधार है, पेड़ हमारे जीवन का आधार है। शास्त्रेषु वृक्षाणां महत्व लिखितम् अस्ति, शास्त्रों में भी पेड़ों के महत्व को लिखा गया है। अन्य छात्र, फिर दूसरा छात्र पूछता है, गुरु गुरुजी शास्त्रेषु किम लिखितम् अस्ति, शास्त्रों में क्या लिखा हुआ है? कृपया अस्मान अपि उपदिशन्तु, कृपया मुझे इसके बारे में उपदेश दीजिए, मुझे इसके बारे में बताइए कि शास्त्रों में क्या लिखा हुआ है पेड़ों के बारे में। गुरु गुरुजी बोलते हैं, शृण्वन्ति सुनो, मत्स्य पुराणे लिखतम, मत्स्य पुराण है, मत्स्य नाम का एक पुराण है जिसमें लिखा गया है, दस कूपम समा वापी, दस वापी समो हृदय, दस हृदय सम पुत्र, दस पुत्रों समो दुर्मय। कि दस कुओं के समान क्या है, एक बावड़ी है, और दस बावड़ियों के समान क्या है, एक छोटा तालाब है।
और दस तालाबों के समान क्या है? एक पुत्र है। दस पुत्रों समय और दस पुत्रों के समान एक पेड़ है। यानी कि दस पुत्र होंगे, उनकी जितना महत्व है उतना कितना है एक पेड़ का, दस पुत्रों के समान। ये किसमें लिखा गया है? मत्स्य पुराण में। छात्रा, छात्र बोलते हैं, गुरु, अस्य तात्पर्य किम अस्ति? इसका क्या तात्पर्य है? गुरु, वत्स, बेटा, दस कूपानेम निर्माणाय यत् पुण्य तत् एकस्य वाप्या निर्माणेन। दस कुओं के निर्माण से, यानी कि दस कुएं बनाने से जो पुण्य मिलता है, एकस्य वाप्या निर्माण, वो ही उतना ही पुण्य अगर एक बावड़ी बनाई जाए, एक छोटी सी नहर बनाई जाए, उससे मिलता है। या तो दस कुएं बना लो या फिर एक छोटी सी बावड़ी बना लो, उतना ही दोनों का एक समान पुण्य होगा। दस वापिखन समम पुण्यम एकस्य हृदस्य निर्माणे भवति। या फिर दस बावड़ी बना लो या फिर एक तालाब बना लो, जितना पुण्य दस बावड़ी से मिलेगा उतना ही पुण्य एक तालाब से मिलेगा। दस हृदयानाम निर्माणेन यत् पुण्य तदेक पुत्रस्य उत्पादेन। दस जो तालाब हैं उनको उनको बनाने से भी उतना ही पुण्य मिलेगा जितना कि एक पुत्र के लिए जो पुण्य मिलेगा वो। दस पुत्राणाम उत्पादेन यत् महत्व तत् एकस्य वृक्षारोपणेन भवति। दस पुत्रों को जन्म देने से जो पुण्य मिलेगा उसका वो भी उसी के समान होगा जैसे कि हम एक पेड़ को लगाएंगे और उसकी देखरेख करेंगे। यानी कि दस पुत्रों को जन्म दिया उसका जितना पुण्य होगा वो किसके समान होगा? एक पेड़ की अगर हम देखभाल करेंगे, उसमें पानी वगैरह अच्छी प्रकार से हम करके उसको बड़ा करेंगे। छात्रा, गुरु गुरुजी, वृक्षाणाम महत्व ज्ञातम, वृक्षों का महत्व मुझे ज्ञात हुआ। वृक्षारोपण अत्यावश्यक अस्ति, वृक्षों को लगाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। वयम अपि स्वगृहे एक एक वृक्षारोपणं करिष्यामः, हम सब भी अपने घर में एक एक पेड़ अवश्य लगाएंगे। गुरु, तेषां संरक्षणम अपि आवश्यकम अस्ति, और उनकी देखरेख करना भी आवश्यक है। खाली लगा दिया वो नहीं है, उनकी देखरेख करना भी आवश्यक है। छात्रा, वयम तेषां संरक्षणम अपि करिष्यामः, हम सब उन, उसकी रक्षा भी करेंगे, उसकी देखभाल भी करेंगे। तो बेटा ये पढ़ा हमने वृक्ष के बारे में कि पेड़ हमारे लिए कितने लाभदायक हैं। पेड़ ही तो क्या है, हमारे जीवन का आधार है। तो हमें पेड़ अपने अपने घर के सामने या अपने बगीचे में एक एक पेड़ अवश्य लगाना चाहिए। तो आप लोग भी अपने घर में एक एक पेड़ जरूर लगाएं। आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आया होगा तो एक बार और आप इसका अभ्यास अवश्य करें।